हाय फ्रेंड्स, होप आप सब बढ़िया होंगे। और इस वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ कुछ टिप्स हैं ये विंटर्स के लिए कि आप अपनी स्किन का कैसे ध्यान रख सकते हैं। विंटर्स में अपनी हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है। आपकी वो फिर ड्राई स्किन हो या आपकी सॉफ्ट, कितनी भी सॉफ्ट स्किन क्यों ना हो, वो भी ड्राई होने लगती है विंटर्स में। तो यहाँ पे विंटर में हमें अपने स्किन के लिए बहुत ही अच्छे से चीज़ों को चूज़ करना चाहिए और अपनी स्किन का भी बहुत अच्छे से ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपके साथ में शेयर करती हूँ कि सबसे पहले आपको ना अपना जो आपका नाइट रूटीन है, I don't know सबका ना अलग अलग होता है, तो बहुत सारे लोग वैसलीन यूज़ करते होंगे, बहुत सारे लोग कोई मॉइस्चराइज़र यूज़ करते होंगे, बट यहाँ पे अगर आप विंटर्स में नाइट में अगर आप एक नॉर्मल ऑयल से अपने चेहरे को मसाज कर रहे हैं, लाइक आप कोकोनट ऑयल को भी यूज़ कर सकते हैं इसमें, तो अगर आप उससे मसाज दे रहे हैं अपने फेस को तो बहुत ही हेल्पफुल रहेगा आपकी स्किन को, वो बहुत अच्छा सॉफ्टनेस प्रोवाइड करेगा और आपकी स्किन एक अलग ही ग्लो करेगी। ओके, और थ्रू आउट द विंटर ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहेगी। फर्स्ट थिंग ये, एंड द सेकंड थिंग, आपको विंटर्स के टाइम पे जब आप मतलब आप जब बाथ लें, आप जब नहाने जाएं तो उस टाइम पे ज़्यादा टू मच हॉट वाटर आपको नहीं यूज़ करना, एक नॉर्मल वाटर से आप नहाइए। ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए, मैं ये नहीं बोल रही आप ठंडे पानी से नहाओ, बट हाँ एक नॉर्मल वाटर से नहाइए। एंड थर्ड पॉइंट ये है कि आपको अपनी बॉडी को हाइड्रेटेड रखना है। मतलब इवन दो विंटर्स में पानी इतना नहीं पिया जाता, बट स्टिल आप एक लुक वार्म वाटर करके रख लीजिए, आप गर्म वाटर करके रख लीजिए, थोड़ा हल्का सा किसी भी बॉटल में रख सकते हैं। एंड उसको फिर आप थ्रू आउट द डे आप देखिए कि आप कितना वाटर कंज्यूम कर रहे हैं, ले रहे हैं। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहता है आपकी स्किन को ब्राइटनेस प्रोवाइड करने के लिए, आपकी स्किन को एक नेचुरल ग्लो देने के लिए। ओके, एंड uh, मैंने यहाँ पे जैसे uh, आपने जब ऑयलिंग कर ली है देन आप वैसलीन को यूज़ कर सकते हैं। Then don't use your Vaseline all over the face. पूरे फेस में वैसलीन का अप्लाई नहीं करना है एप्लीकेशन, आपको सिर्फ अपने आईज के अराउंड ही एप्लीकेशन करना है वैसलीन का, क्योंकि अगर आप पूरे फेस में एप्लीकेशन करते हैं तो आप जो भी मॉइस्चराइजर लगाएंगे आपका जो वैसलीन है ना वो उस, आपके पोर्स को लॉक कर देगी। तो इसलिए आपको पूरे फेस में इसका एप्लीकेशन नहीं करना है, आप अपने आईज के अराउंड इसका एप्लीकेशन करिए। And the fifth point is कि आप इस टाइम पे ग्रीन वेजिटेबल बहुत अवेलेबल है मार्केट में, इसको कंज्यूम करिए जितना कर सकते हैं उतना। एंड द लास्ट वन, आपको सनस्क्रीन का एप्लीकेशन नहीं छोड़ना है। सनस्क्रीन को डेली यूज करिए अपने लाइफ में। आप सुबह बात जो भी आप बात लें उसके बाद में आपको जो भी मॉइस्चराइजर आप यूज कर रहे हैं उसके बाद में सनस्क्रीन का एप्लीकेशन करिए, वो बहुत बहुत हेल्पफुल रहता है आपकी स्किन को। एक जो भी दिक्कतें होंगी ना आपकी स्किन में, अगर अभी तक हो चुकी हैं या मोल्स वगैरह आ चुके हैं तो वो ना वहीं रुक जाएंगे।
बहुत अच्छी इफ़ेक्ट आपको देखने को मिलेगा सनस्क्रीन का। ओके तो ये सारे पॉइंट्स मैंने आपके साथ में शेयर कर दिए हैं एंड uh, अगर आपके लिए भी ये बेनिफिशियल रहते हैं यूजफुल रहते हैं देन प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा एंड प्लीज़ मेरे साथ में भी अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करिए ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले आपके लिए और भी वीडियोस बनाने का। एंड अगर आप मेरी फैमिली का हिस्सा नहीं है तो आप मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करके मेरी फैमिली का हिस्सा बन सकते हैं ताकि आपको आपके साथ में मैं इसी तरीके के और भी वीडियोस शेयर करती रहूँ टाइम टू टाइम।